आप सभी साथियों को मेरा नमस्कार। दोस्तों, कल के वीडियो में मैंने आपको बताया था कि बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री जी ने लखनऊ में कल शनिवार को एक बैठक आहूत की थी और वो बैठक अब संपन्न हो चुकी है। आइए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बताते हैं कि उस बैठक में शिक्षकों की पदोन्नति और समायोजन से संबंधित क्या निर्णय लिए गए हैं। दोस्तों, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, लखनऊ में बैठक हुई थी और लखनऊ से एक खबर लगी है, जिले के अंदर प्राथमिक व पूर्व माध्यमिक स्कूलों के शिक्षकों के तबादले की प्रक्रिया जल्द शुरू होगी। इसे लेकर जो भी कानूनी अड़चन है उसे जल्द दूर किया जाएगा। शिक्षकों के समायोजन की प्रक्रिया जल्द पूरी की जाए। शनिवार को बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार सतीश द्विवेदी ने विभागीय कार्यों की समीक्षा की। उन्होंने कहा कि बेसिक शिक्षकों की पदोन्नति भी जल्द की जाए। उन्होंने कहा कि नई शिक्षा नीति के तहत प्री प्राइमरी स्कूल भी शुरू किए जाएंगे। अभी कक्षा एक से पढ़ाई शुरू होती है, आगे नर्सरी व केजी की कक्षाएं भी चलेंगी। इसके लिए जरूरी इंतजाम करने को एक विस्तृत कार्ययोजना बनाने के निर्देश भी मंत्री ने दिए। यूनिफॉर्म, स्वेटर, जूता मोजा व बैग आदि के वितरण से संबंधित रिपोर्ट भी उन्होंने ली और निर्देश दिए कि पूरी पारदर्शिता के साथ इसे बांटा जाए। बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री डॉक्टर सतीश चंद्र द्विवेदी ने परिषदीय स्कूल के शिक्षकों के जिले के अंदर तबादले के लिए ऐसी नीति बनाने के निर्देश दिए हैं जिसे न्यायालय में चुनौती न दी जा सके। वे शनिवार को बेसिक शिक्षा निदेशालय में विभागीय कामकाज की समीक्षा कर रहे थे। डॉक्टर सतीश चंद्र द्विवेदी बैठक में कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय के उच्चीकरण का कार्य जल्द पूरा करने के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि सहायक अध्यापकों की पदोन्नति का मामला न्यायालय में विचाराधीन है, इससे उनकी पदोन्नति नहीं हो पा रही है। उन्होंने अधिकारियों को न्यायालय में मजबूत पैरवी कर जल्द मामले का निस्तारण कराने को कहा है। अधिकारियों को उन्होंने टीईटी की तिथि तय करने, एडेड जूनियर हाई स्कूल में शिक्षक भर्ती परीक्षा की तिथि तय करने सहित अन्य मुद्दों पर बात की। दोस्तों, इस बैठक में जितने भी बिंदु शामिल किए गए हैं, एक शिक्षक के तौर पर देखा जाए तो दो ही महत्वपूर्ण बिंदु निकल के आते हैं। पहला बिंदु है समायोजन की प्रक्रिया, जो शिक्षक लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं, और दूसरा है शिक्षकों की पदोन्नति की प्रक्रिया। तो समायोजन की प्रक्रिया में अधिकारियों को मंत्री जी ने निर्देश दिया है कि ऐसी नियमावली तैयार करें जिसे भविष्य में कोर्ट में चुनौती न दी जा सके और ये कार्य निर्बाध रूप से पूर्ण हो सके। और जो दूसरा बिंदु है दोस्तों, वो है पदोन्नति का मामला। तो एक लंबे समय से ये भी न्यायालय में विचाराधीन है और इसकी प्रभावी पैरवी न होने की वजह से ये अब भी अधर में लटका हुआ है। तो पदोन्नति के लिए उन्होंने प्रभावी पैरवी करने की भी बात अधिकारियों से की है। तो दोस्तों, मंत्री जी ने जो अधिकारियों को निर्देश दिए हैं, इन निर्देशों का कितना पालन अधिकारीगण करते हैं और इसमें कितना समय लगाते हैं, ये काफ़ी कुछ उन पे निर्भर करेगा। अगर ये निस्तारण हो जाता है तो निश्चित रूप से शिक्षकों की पदोन्नति और समायोजन की प्रक्रिया आगे बढ़ पाएगी, अन्यथा ये अधर में ही नजर आ रही है। तो दोस्तों, देखते हैं भविष्य में इसका रिजल्ट क्या होता है, अधिकारियों का रुख क्या होता है और वो कितने शीघ्रता से इनके निर्देशों का पालन कर पाते हैं। तो दोस्तों, ये था छोटा सा अपडेट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।